हेलो दोस्तों, आज हम भारत के पांचवे सबसे बड़े राज्य उत्तर परदेश के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसका छेतर फल दो लाख तैंतालीस हजार दो सो च्यासी किलोमीटर स्क्वाइर है दोस्तों, उत्तर परदेश को पहले युनाइटेट प्रोविन्स के नाम से जाना जाता था इस राज्य की आस्थापना 26 जनवरी 1950 में हुई थी दोस्तों, उत्तर परदेश की राजधानी पहले आहमदाबाद हुआ करती थी, 1920 में इसे लखनों बनाया गया था उत्तर परदेश की अबादी लगभग 20 करोड है इस राज्य में कुल 75 जिले हैं, जिसमें सबसे बड़ा जिला लखीम पूर खेरी है जिसका छेत्र फल 7680 किलोमीटर स्क्वाइर है यहां लोग हिंदी भासा में बात करते हैं लोग सबाके सबसे जाता सीट वाली राज उत्तर परदेश है उत्तर परदेश के पहले मुख्यमंतरी गोबिंद बल्लब पंद जी थे और यहां की पहली राज्यपाल सरोजनी नायडियू थी जिने भारत की कोकिला भी कहा जाता है उत्तर परदेश के उपस्तेत मुख्यमंतरी आदित योगिनाथ जी है भगवान राम का जन्म उत्तर परदेश के आयोध्या में हुआ था और भगवान कृष्न का जन्म उत्तर परदेश के मथुरा में हुआ था और दोस्तों अजादी की पहली लड़ाई मीरट से मंगल पांडे द्वारा सुरू की गई थी। सोहन लाल दिवेदी। दोस्तों उत्तर प्रदेश में कुल 1123 railway station है, जिसमें गोरखपुर का station उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा station है, बस उत्तर प्रदेश का ही नहीं बल्कि विश्वव का सबसे बड़ा station माना जाता है। उत्तर प्रदेश में कुल नदियों की संखिया 36 है जिसमें सबसे जादा प्रसिद्ध गंगा, यमना, सर्शति को माना जाता है उत्तर प्रदेश राज्य में कुल 28 एरपोर्ट हैं जिसमें 2 इंटरनेशनल एरपोर्ट एक चौधरी चनल्णाशी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो लखनोव में इस्तित है और दूसरा लाल बहादूर शास्तरी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो वारानसी में स्तित है दोस्तो उत्तर प्रुदेश में कुल चिडिया घर की संखियाद चार है दोस्तो उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जित जामा मस्जित जो बदोन में इस्तित है और भिरिंदावन चंद्रयोदे मंदीर उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी मंदीर है उत्तर प्रदेश की सबसे आकरशन अस्थल आगरा सहर है क्योंकि दुनिया के साथ अजुबों में से एक अजुबा उत्तर प्रदिश में इस्तित है जिसे ताज महल के नाम से जाना जाता है यहाँ बियाच्यू अलिकड युनिवस्टी के अलावा अनिक विश्व बिद्धाले हैं फिर भी यहाँ के लिट्रेशी रेट सड़ सट परतिसत ही है दोस्तों उम्मीद है कि यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी सो प्लीज इसे सेर करना और सब्सक्राइब करना न भोले धन्यवाद